eye india पर रेउसा के परिषदीय विद्यालय में तैनात प्रधानाध्यापक के गायब होने की खबर सामने आ रही है। क्या है पूरा मामला और कैसे प्रधानाध्यापक गायब हुआ, इसके लिए हम सीधे फोन लाइन से जुड़ते हैं eye india के संवाददाता निशांत गुप्ता के पास। तो निशांत, बताइए कि कब से ये शिक्षक गायब है और कहां तैनात थे?
जी प्रियांशु जी, आपको बता दें कि प्राथमिक विद्यालय कनखारी रेउसा में जो है राजीव कुमार चौधरी उर्फ राजू प्रधानाध्यापक के पद पर वहां तैनात थे और ये जो है तीन तारीख को रोजाना की तरह अपने सहायक अध्यापक राजेश के साथ जो है पढ़ाने के लिए रेउसा गए थे और इनका जो निवास है इन दोनों का, प्रधानाध्यापक और सहायक अध्यापक का, सिधौली के ये लोग रहने वाले हैं। तो ये बाइक से अक्सर जो है जाते थे रेउसा को विद्यालय पढ़ाने के लिए। वहीं इन्होंने एक किराए पर कमरा भी ले रखा था। तो बताते हैं कि ये अक्सर जो है आते भी जाते थे और वहां पे अपना किराए पे जो मकान लिया था उसमें रहते भी थे। इसी के दौरान जब ये तीन तारीख को वहां पे पढ़ाने गए तो चार तारीख को नहीं वापस आए, तो परिजनों ने जो सोचा कि ये शायद वहां पे रुक गए होंगे। इसके चलते पांच तारीख को जो है परिजन की जो है इनकी पत्नी जो सुनीता सुनीता देवी हैं उनसे बात हुई और बात के दौरान उन्होंने बताया पांच तारीख को कि वह बिस्वा में है और घर आ रहे हैं। इसी बीच जो है जब उनकी बात हुई तो उसके बाद नहीं जब घर पहुंचे तो उनके पति का जो है फोन स्विच ऑफ हो गया। फोन स्विच ऑफ से घर में जो है खलबली मच गई कि आखिरकार जो प्रधानाध्यापक हैं राजीव कुमार वो कहाँ गए। जिसके बाद से जो है उनकी पत्नी ने जो है सुबह छह छह तारीख को जो है करीब शाम को आठ बजे से नौ बजे के बीच उनके पास एक अनजान फोन आता है, जिसका नंबर है उनकी तहरीर के अनुसार seven three one nine eight four five six one six के आ, से कॉल आती है और बताया जाता है कि आपके पति जो है बनारस में है, इन्हें आके ले जाइए। जब पत्नी राजू की पत्नी जो है उन्होंने पूछा कि कहाँ है तो आप कौन बोल रहे हैं, तो उन्होंने अपना सही पता नहीं बताया और फोन काट दिया। उसके बाद ये अपने पति की तलाश में जो है, जैसा कि इनके तहरीर में लिखा है, तहरीर के अनुसार इन्होंने बताया है कि फिर ये अपना जो है वहां बनारस गई, वहां इनकी तलाश की, लेकिन बनारस शहर में जाने के बाद कोई भी जो है जानकारी अपने पति के लिए नहीं जुटा पाई। जिसके चलते आज जो है इन्होंने जो है अपने सिधौली थाना क्षेत्र में जो है वहां पे मुकदमा लिखाने पहुंची, एक लिखित तहरीर दी। तहरीर में इन्होंने पूरी बात को बताया, लेकिन पुलिस के अनुसार भी मुकदमा नहीं दर्ज किया गया है। शिक्षक जो प्रधानाध्यापक हैं ये गायब है, पूरे परिवार जो है ढूंढने की तलाश कर रहे हैं। इन्होंने अपने रिश्तेदारी में भी ढूंढा है।
वहीं eye india की सिधौली पुलिस से बात हुई तो उन्होंने बताया कि महिला जो है ये आई है और जो इनके साथ सहायक अध्यापक राजेश जो जाते थे बाइक से, उनको भी बुलाया है, उनसे पूछताछ की जा रही। फिलहाल ये मामला जो है बताते हैं कि रेवसा क्षेत्र का है तो ये रेवसा में दर्ज होना चाहिए, और जबकि जो इनके साथ राजेश सहायक अध्यापक है इनके अनुसार बताया भी गया है कि जो राजीव कुमार हैं इनको जो है बिस्वा में इन्होंने देखा था, बिस्वा में और अन्य लोगों ने भी देखा था। ये अक्सर वहीं पे रेवसा में किराए पर रहते, मकान जो लिया था उसमें रहते थे। तो वहां रहने के बाद परिवार में भी होता था कि बात हो जाती थी, लेकिन जब बात नहीं हुई, फोन स्विच ऑफ हुआ, तब जो है इनके परिवार में खलबली मची कि आखिर गए कहाँ हैं, तलाश भी नहीं हो पा रही है। और अनजान व्यक्ति से फोन आने पर, अनजान व्यक्ति जब इनको इनके वहां महिला को फोन करता है कि आइए आप ये बनारस में इनको ले जाइए, उसके बाद जो है और भी पूरा परिवार जो है भय का माहौल व्याप्त है परिवार का कि इनके पति आखिरकार कहाँ पर गए हैं, क्योंकि उनकी तलाश की जा रही है, अभी तक नहीं मिले हैं। पत्नी ने जो है थाने में सिधौली में थाने में एक लिखित तहरीर दी है जिसमें उन्होंने शक जताया है कि जिस युवक ने फोन किया है कहीं उनके पति को गायब तो नहीं कर दिया गया है। उन्होंने पूरा हुलिया भी बताया है कि पति की लंबाई जो है पांच दशमलव छह इंच है, रंग सांवला है, चेक शर्ट पहने हैं, नीली काली पैंट पहने हैं, पैरों में भूरे सैंडल है, उम्र लगभग जो उनकी सैंतालीस वर्ष है।
जी
तो लेकिन परिवार की जो तहरीर है उसके अनुसार परिवार को आ, शक और पूरा यकीन है कि उनके पति को किसी ने गायब कर दिया है और पुलिस जो है हिला हवाली कर रही है। कहीं वो रेवसा पुलिस को बताती है कि दर्ज कराइए, जबकि ये निवासी सिधौली के हैं तो सिधौली पुलिस में दर्ज कराइए, रेवसा वाली कहती है। फिलहाल परिवार जो है इधर उधर जा रहा है।
क्या निशांत, अभी तक कोई मुकदमा पुलिस द्वारा भी नहीं दर्ज किया गया है?
जी नहीं प्रियांशु जी, अभी तक कोई भी मुकदमा नहीं दर्ज किया गया है। परिजनों के ने जो है लिखित तहरीर जो है थाना सिधौली में दी है। सिधौली में देने के बाद जो है सिधौली पुलिस कहती है कि आप बिस्वा जाइए, बिस्वा का मामला है। बिस्वा वाले कहते हैं कि रेवसा जाइए, क्योंकि ये रेवसा में पढ़ाते थे, इनका मकान जो उन्होंने किराए पे ले रखा था वो रेवसा में था।
जी
तो ज, और जब रेवसा में थे तो रेवसा पुलिस कहती है कि आप बिस्वा जाइए, क्योंकि जब आप बता रहे हैं कि इन्होंने आखिरी लोकेशन बताई है कि बिस्वा में है और घर आ रहे हैं तो बिस्वा में दर्ज कराइए। तो परिजन जो है वो तीन थानों की चक्कर जो है काट रहे हैं।
जी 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 निशांत, तो सिधौली के बहादुरपुर मोहल्ला निवासी जो है राजीव कुमार, जो प्राथमिक विद्यालय कनकारी में प्रधानाध्यापक के पद पर तैनात हैं, वो तीन नवंबर को अपने साथी राजेश के साथ विद्यालय गए थे और उन्होंने रेउसा में ही एक किराए पे कमरा ले रखा था और जो है ये वहीं पे कभी कभी रुकते भी थे, कभी कभी अपने घर रेउसा भी आ जाते थे। लेकिन ये चार नवंबर को वापस नहीं आए तो घर वालों ने सोचा कि शायद जो है वहीं रुक गए होंगे। पांच नवंबर को जैसा कि बताया गया, उनकी पत्नी ने बताया कि सुनीता देवी उनकी पत्नी से बात हुई है कि वो घर आ रहे हैं, सिधौली अपने घर आ रहे हैं, लेकिन छह तारीख फिर वो जो है घर नहीं पहुंचे। तब छह तारीख को पत्नी ने उनके फोन नंबर पे कॉल की, नंबर स्विच ऑफ जाता रहा और इसी दौरान जो है उनकी पत्नी के मोबाइल नंबर पर एक अनजान कॉल आती है और यह कहती है कि आपके पति बनारस में हैं, इनसे ले जाइए। इसके बाद पूरे घर वाले जो है परेशान हैं, हैरान हैं और परेशान हैं कि शायद उनके पति कहीं गायब हो गए हैं। वहीं जब लिखित तहरीर दी ए, लिखित तहरीर दी सिधौली थाने में तो सिधौली पुलिस कह रही कि ये बिस्वा का मामला है। जब बिस्वा में दी गई तो बिस्वा पुलिस कह रही कि रेउसा का मामला है। तो इस दौरान जो परिवार वाले हैं, उनकी पत्नी जो है और अन्य परिजन है, वो एक हिसाब से उनको पुलिस भी इधर उधर घुमा रही, जबकि वो हैरान परेशान है। ऐसे मामले में पुलिस भी अपने कर्तव्यों का ठीक से पालन नहीं कर पा रही है और पूरा परिवार जो है फुटबॉल बना इधर उधर थानों के चक्कर लगा रहा है। आई और जो उनके साथ राजेश कुमार है, उनका भी कहना है कि उन्होंने बिस्वा में पांच नवंबर को देखा था उनको है, लेकिन उसके बाद से उनका कहीं अता पता नहीं है। हालांकि इस मामले में जो गायब हुए प्रधानाध्यापक है राजीव कुमार, इनके भाई मुकेश कुमार ने जानकारी दी। आइए हम आपको सुनाते हैं वह क्या बोले।
क्या नाम है भैया आपका?
मेरा नाम मुकेश कुमार गौतम, नारायणपुर में रहते हैं।
कहाँ रहते हैं? जो गायब हुए हैं वो कौन है आपके?
वो मेरे बड़े भाई हैं।
अच्छा, कैसे गायब हुए?
वो तीन तारीख को गए थे रेउसा विद्यालय, प्राथमिक पाठशाला कनकारी सेकेंड रेउसा में है।
हम्म हम्म कंकारी क्या है उसमें वो?
वो प्रधानाध्यापक है।
फिर क्या हुआ?
क्या है पूरा मामला बताइए।
वहाँ से
पाँच तारीख को आए।
पाँच तारीख को बड़ी भाभी ने भाभी भाभी से बात हुई, वहाँ से लास्ट लोकेशन नहीं मिल पाया कि वो भाभी से बिस्वा से ही बात हुई थी।
तेज तेज बोल लीजिए।
हम्म
जी
विश्वास से गायब हुए हैं।
हाँ,
क्या हुआ, पुलिस ने कोई कार्रवाई की?
अभी तक तो नहीं हुआ। सिधौली आए, सिधौली से गए वहाँ बिस्वा, और बिस्वा से सिधौली रिटर्न वापस कर दिया वही कोतवाल साहब ने।
हम्म किसने वापस किया? अब सिधौली पुलिस क्या कह रही है?
सिधौली पुलिस कह रही है कि वहाँ रेउसा जाइए।
अच्छा, रेउसा रेउसा में भी कुछ आपको रिस्पांस मिला? गए अभी नहीं?
नहीं, रेउसा अभी गए ही नहीं, सिधौली दोबारा बिस्वा से रिटर्न हुए।
अच्छा, सिधौली आए पहले, तो यहाँ कह रहे हैं रेउसा जाइए।
रेउसा के लिए जाइए।
तो पुलिस आपको इधर उधर भटका रही है।
जी सर,
कोई कार्रवाई अभी तक हुई?
कुछ भी नहीं हुई।
क्या कह रही है पुलिस कार्रवाई के नाम पे?
वो तो कुछ ही नहीं कर रही है, वो हमको गुमराह कर रही है, वो रेउसा भेज रही है।
हम्म पुलिस सिर्फ गुमराह कर रही है।
जी।
क्या नाम है आपके जो भाई गुम हुए हैं?
राजीव राजीव कुमार चौधरी उर्फ राजू, पिता नारायणपुर,
आप कहाँ के निवासी हैं? नारायणपुर। और विद्यालय कहाँ पड़ता है?
प्राथमिक विद्यालय कन
थाना कौन सा क्षेत्र पड़ता है वहाँ?
रेउसा।
रेउसा।
ठीक।